Hello friend, this is Gyan Singh, welcome to the let support. आज एक नए अपडेट के साथ आए हैं। ऑल इंडिया सैनिक स्कूल का जो एप्लीकेशन फॉर्म है शुरू हो चुका है 2024-25 वालों के लिए। जो बच्चे सिक्स या नाइन्थ में एडमिशन लेना चाह रहे हैं ऑल इंडिया सैनिक स्कूल में, तो उनके लिए एक अपडेट आ चुका है बढ़िया सा। और उस अपडेट के बारे में हम लोग एप्लीकेशन डेट कब है और लास्ट डेट कब है, कब से शुरू हो रहा है, सारा हम लोग डिटेल में शुरू से अंत तक देखने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं कि ये हमारा नोटिफिकेशन जो पब्लिक नोटिफिकेशन आया है उसमें क्या क्या होने वाला है, तो हम देख लेते हैं सबसे पहले। और जो हमारा पब्लिक नोटिस पब्लिश हुई है हमारा सात तारीख को ही पब्लिश हो गया था। फिलहाल अभी हम लोग एग्ज़ाम डेट ऑफ एग्ज़ाम देखने वाले हैं और एग्ज़ाम किस मोड पे होने वाला है, किस बेस पे होने वाला है, बच्चे कैसे देने जाएंगे एग्ज़ाम, और आगे हम इसके सिलेबस अगले वीडियो में इसके सिलेबस के ऊपर भी डिस्कशन करेंगे। फिलहाल अभी हम लोग ब्रीफ में सारे जानकारी ले लेते हैं कैसे फॉर्म फिल होने वाला है। तो फिलहाल ये हम लोग बेसिकली किसके लिए कर रहे हैं, फॉर्म को फिल करेंगे आपका जो क्लास में सिक्स के लिए और क्लास नाइन्थ के लिए आप एडमिशन दिलवा सकते हैं। तो ये हमारा सेशन है 2024-25 वालों बच्चे के लिए जो सैनिक डिफेंस कोटे में या मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में आ, सैनिक स्कूल में एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए है। तो डेट ऑफ एग्जामिनेशन डेट कब होगा आपका एग्जाम देने, बच्चे कब एग्जाम देने जाएंगे, इक्कीस एक दो हज़ार चौबीस यानी कि इक्कीस जनवरी 2024 को इसका एग्ज़ाम होने वाला है। ठीक, तो <clears throat> पेन को थोड़ा चेंज करते हैं। और मोड ऑफ एग्जामिनेशन क्या होने वाला है, पेन पेपर मोड होगा, यानी कि ओ एम आर सीट पे, जो ओ एम आर सीट पे होने वाला एग्ज़ाम। जो बच्चे हैं जो जाएंगे एग्ज़ाम देने वो ओ एम आर सीट पे देंगे, जो कि सर्कल वाला जिसमें गोला भरा जाता है वो वाला क्या करेंगे अच्छे से देने वाले हैं, इस तरीके से एग्ज़ाम देने वाले हैं। तो फिलहाल आप अपने बच्चों को तैयारी करवाना शुरू कर दीजिए कैसे करेंगे, और इसका मैं स्पेशली कैसे गाइडेंस किया जाएगा उसको भी हम एक वीडियो बना देंगे। तो फिलहाल अभी अभी के लिए हम इसको जान लेते हैं कि इसका एग्ज़ाम पैटर्न क्या होने वाला है और डेट्स कितनी, फीस कितनी लगने वाली है उसको जान लेते हैं। तो पेपर पैटर्न क्या होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी M C Q M C Q type question होने वाले हैं। तो इसमें जो एम सी क्यू वाले में क्या होता है, आपको क्या है, चार ऑप्शन दिए रहेंगे बच्चों का, क्वेश्चन रहेगा, पहले क्वेश्चन दिया रहेगा, फिर चार ऑप्शन दिए रहेंगे ए बी सी डी दिया रहेगा, जो सही रहेगा उसमें से एक आपको उसके सामने यानी कि जो जैसा रहेगा उसमें दिया रहेगा, गोला बनाना होगा या टिक करने का ऑप्शन दिया रहेगा, वो सारा उसमें O M R sheet. O M R sheet basically क्या होती है, भरी जाती है। इसका आप अपने बच्चों को प्रैक्टिस करवा दीजिएगा। ठीक, एग्जामिनेशन सिटीज़ कहाँ कहाँ है, एक सौ छियासी सिटीज़ में अक्रॉस इंडिया, यानी पूरे इंडिया, ऑल ओवर इंडिया में एक सौ छियासी सिटीज़ में इसका एडमिशन होने वाला है। ठीक, eligibility of admission class six में कैसे एडमिशन होने वाला, candidate should be between ten और twelve year as on thirty one three two thousand twenty four, यानी इकतीस इकतीस मार्च 2024 से पहले वो क्या है 10 से 12 साल के बीच में होना चाहिए, तभी उसका क्लास सिक्स में सैनिक स्कूल में भर्ती होने वाला है। ठीक, admission for girls is open for class uh, class six subject to be availability of vacancies, age category in is same as boys in detail in the information bulletin bulletin. यानी कि अगर आपका गर्ल चाइल्ड है तो उसके लिए सारा सब कुछ सेम है, बट गर्ल्स वैकेंसीज अगर रहेंगी तभी आपका उसमें एडमिशन होने वाला है बच्चों का। तो आप उसको वैकेंसीज़ को इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में देख सकते हैं। और मैं इसका एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा, किसका किसका कितना सीट है कितनी और कट ऑफ कितना जाता है, उसके बारे में हम लोग बाद में जानेंगे। फिलहाल अभी यहाँ पे हम लोग डायरेक्टली जान रहे हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। और एलिजिबिलिटी आप एडमिशन क्लास नाइन्थ नाइन्थ में कौन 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 ले सकता है, candidate should be between thirteen to fifteen year year as thirty one three two thousand four twenty four, यानी कि इकतीस मार्च 2024 से पहले वो बच्चा क्या हो जाना चाहिए, तेरह या पंद्रह साल के बीच में होना चाहिए। Should have pass class eight from recognise school at time of admission. Admission for girls is open for class ninth. Subject availability of vacancies, age category same as boys detail, यानी कि सारा सब कुछ सेम रहेगा, जितना बॉयज़ का होता है सब कुछ वही रहेगा, लेकिन आपको गर्ल चाइल्ड जो रहेगा उसके लिए आपको वैकेंसीज कितनी अवेलेबल है उसके हिसाब से होने वाला है। ठीक, तो जो भी हमारा बच्चा उसमें करने वाला है वो आपका जो नाइन्थ एट्थ पास होना चाहिए। ठीक, अभी के लिए फॉर्म भर देगा देगा तभी ना आगे होगा, तो फॉर्म फिल करवा दीजिएगा। और अब जान लेते हैं एग्जामिनेशन फ़ीस कितनी लगने वाली है, उसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। एग्जामिनेशन फ़ीस कितनी लगने वाली है, कैटेगरी वाइज क्या है, general ward of defence personnel and ex serviceman और ओबीसी एनसीएल के लिए साढ़े छः सौ लगने वाली है, यानी कि जो जनरल के बच्चे हो गए, आपके ओबी ओबीसी एनसीएल के बच्चे हो गए, डिफेंस कोटा के बच्चे हो गए या एक्स सर्विसमैन के बच्चे हो गए, जो हमारे फ़ौज में पहले से ही जिसके पिताश्री काम करते रहते हैं उनके जो बच्चे हुए उनके आसानी से, यानी कि उनको अगर उनका भी एक कोटा होता है, आप फाइन उनको भी कितना देना होगा, साढ़े छः सौ रुपये ही देना होगा। यानी एस सी एस टी वालों का कितना देना होगा, साढ़े पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फॉर्म के लिए देना होगा, चाहे बच्चा आपका सिक्स में हो या नाइन्थ में हो। ठीक, last date of submission of applica online application form sixteen twelve two thousand twenty three, यानी सोलह दिसंबर दो हज़ार तेईस को आपका फॉर्म ऑनलाइन फॉर्म होना बंद हो जाएगा ये शाम पाँच बजे। यानी कि आपका लास्ट डेट कब होने वाला है, सोलह बारह दो हज़ार तेईस, सोलह दिसंबर दो हज़ार तेईस का आपका लास्ट डेट होगा। उसी दिन आपका क्या है, लास्ट डेट है किसका, फीस पेमेंट होने का। लेकिन आपका फीस पेमेंट लास्ट आप ग्यारह बज के पचास मिनट पर कर सकते हैं, यानी रात तक आप अपने फॉर्म को फिल करके पेमेंट कर सकते हैं। और माध्यम क्या होगा, इंटरनेट बैंकिंग हो गया आपका, यूपीआई हो गया, डेबिट क्रेडिट कार्ड से आप अपने फीस को पे कर सकते हैं। ठीक, तो आशा करते हैं इतनी इतनी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। आपका फॉर्म जो है ये फिल होना शुरू हो चुका है, यानी सात से ही आपका ये फॉर्म शुरू हो गया था। ठीक, तो इतनी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। अगर समझ में आए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हम ये आपका इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है, आप इन्फॉर्मेशन बुलेटिन खुद जाके देख सकते हैं, नहीं तो हम इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में डाल देंगे, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। ठीक, ऑनलाइन सबमिशन एप्लीकेशन फॉर्म यानी सात से सोलह के बीच में हमने बता दिया था, जैसे कि आप अभी सात तारीख को शुरू हो गया है, यानी सात तो आज कितना है, आज नौ तारीख हो गई है और सात तारीख से ही शुरू हो गया था, तो आप इसको सोलह दिसंबर तक आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ठीक, तो इसका जो भी था मैंने बता दिया, ऑलरेडी बताया हुआ है, आप देख लीजिए। और अब आते हैं कुछ, हाँ, करेक्शन डेट कब होने वाला। अगर मान लीजिए फॉर्म में आपकी कुछ गड़बड़ी हो जा रही है, यानी कुछ गलत भरा जा रहा है, करेक्शन डेट विंडो कब ओपन होने जा रही, आपके ऑफिशियल वेबसाइट पे ही इसका करेक्शन विंडो ओपन होने वाला है। आपको ऑफिशियल वेबसाइट भी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इसका करेक्शन विंडो 18 दिसंबर से 20 दिसंबर के बीच में रहेगा। आप इसके बीच अपना करेक्शन कर सकते हैं फॉर्म को। Download admin admit card NTA website, यानी कि आप एडमिट कार्ड एनटीए के वेबसाइट से डाउनलोड होंगे। और ये सारा सब कुछ नोटिफिकेशन आएगा, मैं बताऊंगा, टेंशन मत लीजिए। डेट ऑफ एग्जामिनेशन, एग्जामिनेशन का डेट कब है, ये सबसे बड़ी बात होती है। तो आपका इक्कीस जनवरी इक्कीस जनवरी 2024 को इसका एग्ज़ाम होने वाला है। ठीक, ये सारा शेड्यूल अभी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। टाइमिंग ऑफ एग्जामिनेशन, जो क्लास सिक्स में बच्चे रहेंगे उनका दो शाम दो से लेकर साढ़े चार बजे तक होगा। और जो एग्जामिनेशन जो नाइन्थ में रहेंगे उनका भी दो बजे से पाँच बजे के बीच में होने वाला है। और एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ आपके एडमिट कार्ड पे इशू किया रहेगा, वहाँ से आप कर जाके देख सकते हैं। ठीक, और ओ एम आर सीट आपको भरना होगा, एन टी इसका अनाउंसमेंट एन टी ए के वेबसाइट में बाद में किया जाएगा। ठीक, एन टी ए के वेबसाइट आप चेक करते रहिएगा। फिलहाल मैं अगर अपडेट आएगा तो मैं आपको बताता रहूँगा। ठीक, और कुछ चीज़ें और हैं, देखिए आप कैंडिडेट कहाँ से भर सकता है फॉर्म को, इस वेबसाइट से जाके भर सकता है। मैंने जैसा कि मैंने बताया कि अगर आप सीधा लिंक डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में लिंक दिया रहेगा, वहाँ से भी भर सकते हैं। ठीक, और सबमिट देन ये सब सारी चीज़ें आप खुद देख लीजिएगा। और आगे देखते हैं कुछ जो चीज़ें होंगी आपको हम बताते हैं। ये देखिए, रजिस्ट्रेशन करना है, पहले ईमेल और मोबाइल नंबर लगेगा और ऑनलाइन मतलब आपका पूरा डॉक्यूमेंट अपलोड किया जाएगा, उसको आप कर लीजिएगा। और और स्कैंड इमेज इमेज कैंडिडेट फोटोग्राफ आपको 10 से 200 के बी के बीच में अपलोड करना होगा, यानी जेपीजी फॉर्मेट में। कैंडिडेट सिग्नेचर चार के बी से 30 के बी के बीच में जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड होगा। और फिर कैंडिडेट लेफ्ट हैंड थंब, यानी कि आपका left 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 hand thumb क्या होगा, इंप्रेशन लगेगा। जिसका भी आ, मतलब जो भी फॉर्म अपना अप्लाई कर रहा है उसका लेफ्ट हैंड थंब लगने वाला है। और जैसा कि आप देखते हैं जो थंब पैड होता है उसमें आप स्याही में डायरेक्टली बोर के आप लगा सकते हैं। तो <clears throat> इसका फाइल का साइज़ कितना होने वाला है, 10 से 50 के बी के बीच में होगा और जेपीजी फॉर्मेट में होगा। ठीक, ये कुछ चीज़ें रही। और आपको डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट देना होगा, जो भी आपका इशू किया इशू किया जाता है, जो भी कंपलसरी चीज़ें हैं। आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आप एक्स सर्विसमैन के बच्चे हैं तो उसका भी सर्टिफिकेट होता है, वो भी आप लगा सकते हैं। डिफेंस कोटा का भी हो सकता है। ये सारी चीज़ें आपको देना पड़ेगा। और जहाँ आप जिस स्कूल में पहले से पढ़ रहे हैं वहाँ से आपको अप्रूवल लेना होगा। Certificate from the principal certifying that application application applicant is studying in the approved new Sainik School. Application only those who are studying currently in approved new Sainik School. Sorry, ये जो होगा ये उनको चाहिए जो कि पहले से भी किसी सैनिक स्कूल में भर आ, मतलब बच्चे पढ़ रहे हैं। ठीक, तो आगे आते हैं। The certificate detail above file 52, ये जो पीडीएफ होगा ये पीडीएफ फॉर्मेट भरे फॉर्मेट में ही होगा, जो 50 से तीस सौ तीन सौ के बी के बीच में भरा जाएगा। ठीक, तो हमने फ़ीस पेमेंट के बारे में बता ही दिया था। और फाइनल सबमिशन होगा और आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। जब आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर एडमिट कार्ड आएगा तो आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस ये कुछ चीज़ें रही। और कैंडिडेट क्या क्या ले जा सकता है जब एग्ज़ाम देने जाएगा, आपको geometry box, pencil pen, pencil box लेगा, हैंड हैंड बैग लेगा, अपना पर्स ले लेगा, कैप, ये नहीं ले जाना है, सॉरी ये नहीं, ये चीज़ें नहीं ले जानी है आपको। सैनिटरी टेक्सटाइल मटेरियल, ये सारी चीज़ें नहीं ले जाना। माइक्रोफोन हो गया, कैलकुलेटर हो गया, ये सब सारी चीज़ें एग्ज़ाम में आपको नहीं ले जानी है। फ़िलहाल ये आप खुद से पढ़ लीजिएगा। और आगे देखते हैं। और ये डिस्क्लेमर दिया हुआ है सर, आप लोग इस वेबसाइट पे अप्रूव है। तो जो भी मोटा मोटा जानकारी थी मैंने बता दिया आपको। और अब आते हैं किस बात पे कि फॉर्म को कैसे फिल करेंगे, आसानी से आप फॉर्म को कैसे फिल कर सकते हैं। तो फिलहाल आप सीधा क्या करेंगे, सीधा आप सरकारी रिजल्ट पर जाइए और सरकारी रिजल्ट पर जाके आप सीधा नीचे जाइए। नीचे जाके यहाँ देखिए एडमिशन वाले सेक्शन में, एडमिशन वाले सेक्शन में लिखा है N T A A I S S E 2024 online form पे, इस पर सिंपली क्लिक करेंगे और ये आपका खुल जाएगा। यहाँ पे सारा डिटेल दिया हुआ है, यहाँ से डिटेल आप देख से और देख लेंगे। और फिर ये सारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो मैं जो कि मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। और सीधा नीचे जाएंगे, यहाँ पे लिखा क्लिक ऑनलाइन, आप इस पर सिंपली क्लिक करके ऑनलाइन कर सकते हैं या इसके ऑफिशियल वेबसाइट से भी कर सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो बस यहाँ तक हुआ। अगर नया कैंडिडेट रहेगा सिंपली इस पर न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन में करेगा, अपना ये सारा देख लेगा, ब्राउचर पढ़ लेगा और नीचे जाने के बाद यहाँ पे इसको बॉक्स को फिल करके फिर क्लिक टू प्रोसीड, ये हो गया। आप अपना यहाँ पे सारा सब कुछ भर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, और आशा करते हैं आपको जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और नए नए अपडेट के साथ मैं आता रहूँगा। और सिलेबस के बारे में और एग्जाम पैटर्न के बारे में अगला वीडियो आने वाला है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, bye bye, take care.